कांग्रेस ने आज से चुनावी बिगुल बजाते हुए पूर्वी राजस्थान में पानी की समस्या को देखते हुए पूर्वी नहर परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित करने को लेकर बड़ा आंदोलन छेड़ रखा है। कांग्रेस ने आज से एक यात्रा की शुरुआत कर दी है जो कि बीस अक्टूबर को दौसा के सिकराय में समाप्त होगी। कांग्रेस के पी सी सी अध्यक्ष गोविन्द सिंह डोटासरा ने बी जे पी पर जमकर निशाना साधा और कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अजमेर और जोधपुर में अपनी सभा में घोषणा की थी कि हम अगर चुनाव जीते तो ईआरसीपी को राष्ट्रीय परियोजना घोषित कर देंगे, लेकिन उन्होंने जनता के साथ धोखा किया। इसे लेकर हमारी कांग्रेस सरकार उनके धोखा खिलाफी के खिलाफ जनता को पीने के लिए पानी उपलब्ध कराने को लेकर एक ईआरसीपी यात्रा की शुरुआत कर रही है। रैली को प्रियंका गांधी संबोधित करेंगी। रैली में जयपुर से करीब चार से पांच हजार कार्यकर्ता भाग लेने दौसा पहुंचेंगे।
तेरह जिलों के लिए जीवनदायिनी थी, चाहे पेयजल के बात हो चाहे सिंचाई की बात हो। और देश के प्रधानमंत्री ने दो बार जयपुर और अजमेर में खुली घोषणा की थी कि हम अगर सरकार बनती है तो हम ईआरसीपी की को राष्ट्रीय परियोजना घोषित करेंगे। सरकार उनकी दूसरी बार बन गई, उसके बावजूद भी आज तक जल संसाधन मंत्री राजस्थान का होते हुए भी उन्होंने उसको नहीं किया। लोगों में बड़ा आक्रोश है और उल्टे हमारी राजस्थान की सरकार ने जो है वो पैसे दे करके और दस बारह करोड़ हजार करोड़ रुपए अभी दिए हैं, काम चालू करवा दिया है।